अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने वीडियो के ऊपर में thumbnail लगा सकते हैं। जी हाँ, अगर आपको नहीं पता है thumbnail कैसे बनाते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और अगर आपने thumbnail बना लिया है और उसको लगाना है, यानी आपके वीडियो पे उसको पुट करना है, दिखाना है, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है वाई टी स्टूडियो। ठीक है, इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको हासिल कर सकते हैं। सिंपली आप Y T studio application install करने के बाद में इसे ओपन कीजिए। जैसे ओपन करेंगे, फर्स्ट टाइम पहली बार ओपन करेंगे तो आपके पास में कुछ वेलकम मैसेज आएगा। तो सिंपली आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद में आपको अपने आपके चैनल का नेम नज़र आ जाएगा। अगर आपके चैनल का नेम यहाँ पे नज़र नहीं आता है तो आप क्या कीजिएगा, आप यहाँ पे ये जो आपको आइकन नज़र आ रहा है, ए होगा, के होगा, कोई भी ए से लेकर के जी के बीच में कुछ भी हो सकता है, या फिर आपके चैनल का लोगो हो सकता है, या फिर आपका फ़ोटो हो सकता है। सिंपली आप इसको में क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आप अपने नेम पे या फिर जो भी नेम यहाँ पे लिखा हुआ है इसके ऊपर में क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको सारे के सारे अकाउंट लिस्ट नज़र आ जाएंगे। यहाँ से आप चूज़ कर लीजिए जिसके ऊपर में, यानी जिसके वीडियोस पे आप thumbnail लगाना चाहते हैं। तो मुझे लगाना है Tech Cutting पे, तो मैंने Tech Cutting को ओपन किया, उससे जो है ये लॉगिन हो जाएगा, साइन इन हो जाएगा। अभी देखिए इसका इंटरफेस जो है वो चेंज हो चुका है। अब आपको करना क्या है, अब आपको यहाँ पे जो नज़र आ रहा है कंटेंट, सिंपली आप कंटेंट पे क्लिक कीजिए। जैसे आप कंटेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे नज़र आ जाएंगे आपके सारे वीडियोस। इसमें सारे वीडियोस नज़र आएंगे और जितने भी लाइव होंगे सारे यहाँ पे नज़र आएंगे, जितने भी शॉर्ट वीडियोस होंगे वो यहाँ पे नज़र आने वाले हैं। यहाँ पे जो भी वीडियोस हो, चाहे वो वीडियोस हो, लाइव हो, शॉर्ट्स हो, आप किसी भी टैब में चले जाइए और जो भी वीडियो आपको लगता है कि हाँ इसके ऊपर में आपको thumbnail लगाना है, आप उस वीडियो को चूज़ कर लीजिए। मैं वीडियोस में से वीडियोस को चूज़ कर लेता हूँ। तो मेरे पास में जो thumbnail कैसे बना है मैं इसी को चूज़ करूँगा। मैंने इसके ऊपर में क्लिक किया। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको ऊपर में नज़र आएगा ये पेंसिल का आइकन। सिंपली आप पेंसिल वाला आइकन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद में आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा। इसके बाद में आपको करना क्या है, आपको फिर से यहाँ पे एक पेंसिल का आइकन नज़र आएगा। सिंपली आप पेंसिल के आइकन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पे जो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ सजेशंस है वो आपको यूट्यूब देंगे, आप यहाँ से चाहे तो पुट कर सकते हैं, या फिर अगर आपका कस्टम thumbnail है जो भी जो आपने बनाया है, सिंपली आप क्या कीजिएगा, आप उसको यहाँ पे इंसर्ट कीजिएगा। तो आपको सिंपली कस्टम thumbnail पे क्लिक करना होगा। सिंपली आप कस्टम thumbnail पे क्लिक करके यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप वो thumbnail चूज़ कर लीजिए जो आपने बनाया है। तो मैंने बना रखा है कौन सा वाला, ये वाला। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से जो ये thumbnail लग जाएगा। अब इसके बाद में आपको करना क्या है, डन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप डन पे क्लिक करते हैं वैसे ये जो thumbnail लग जाएगा। उसके बाद में आप यहाँ पे इसके टाइटल को चेंज करना वो चेंज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐड करना वो ऐड कर सकते हैं, विजिबिलिटी को आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में और भी दीगर चीज़ें हैं जिसको आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद में आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पे आप सिंपली सेव पे क्लिक करके इसको सेव कर दीजिए। तो अब जो है आपके वीडियो का thumbnail जो है वो चेंज हो चुका है। पहले कुछ और नज़र आ रहा था यहाँ पे, अभी कुछ और नज़र आने लगा। अभी अगर मैं फिर से कंटेंट पे क्लिक करूँगा तो देखिए अभी जो है कुछ इस तरीके से नज़र आने लगा, thumbnail जो है वो चेंज हो चुका है। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, आप अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।